नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel Learn to Earn by AKR. So friends, today would be discussing about Varun Beverages के बारे में फ्रेंड, बिकॉज कंपनी की तरफ से बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट है डिविडेंड को लेकर के, stock split को लेकर के, एंड अभी कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है फ्रैक्शनल शेयर्स को लेकर के अपडेट आया है, and plus postal ballot start हो चुका है, तो इसका रिजल्ट कब तक आएगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स हैं, इन सभी चीजों को फ्रेंड अभी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले फ्रेंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट Varun Beverages, जहां पर आज के दिन में लगभग जीरो पॉइंट टू थ्री परसेंट गिरावट के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिला है। फिफ्टीन सेवेंटी टू का आज का क्लोजिंग प्राइस है। एंड फ्रेंड हम लोगों ने डिस्कस किया था कि पंद्रह सौ पचास, पंद्रह सौ चालीस के रेंज में इसके लिए सपोर्ट है, एंड देखिए बिल्कुल उसी जगह से सपोर्ट मिला है, वहां से फिर से उछाल स्टार्ट हो गया है। एंड फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए जिन्हें भी वॉच करना है रिगार्डिंग, जैसे इसका स्टॉक का प्राइस जो रहता है स्प्लिट होने के बाद फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स का शेयर हो जाएगा सिक्स थर्टी। जिन्हें भी जाना है पूरा कैलकुलेशन डीपली आप उसको यहाँ पर वॉच कर सकते हैं, गलती से भी मत बेचना। दो बड़े कारण, किस कारण से शेयर में गिरावट हुई है, इन सभी चीजों को आप इस वीडियो में वॉच कर सकते हैं। प्लस stock split से रिलेटेड जितने भी डिटेल है, जैसे फ्रैक्शनल शेयर्स क्या होता है, सब कुछ मैंने यहाँ पर बताया, रिजल्ट कैसा है, डिविडेंड का सब कुछ मैंने डिटेल में बताया। आप ये दोनों वीडियो को जरूर वॉच कीजिए। अब फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस किया है, यहाँ पर देख सकते हैं डिविडेंड का अमाउंट है वन रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसा, एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति शेयर कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया है। रिकॉर्ड डेट इसका फिक्स किया है नाइन्थ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का। एंड ये डिविडेंड का देख सकते हैं पेमेंट जो रहता है थर्टींथ अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक कर दिया जाएगा। Last date to buy share रहेगा। अगर आप इस शेयर को आठ अगस्त, एट अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक खरीद करके डीमैट अकाउंट में रिकॉर्ड डेट तक रखिएगा तो आप इस कॉर्पोरेट इवेंट डिविडेंड के लिए एलिजिबल रहिएगा। ये सिर्फ डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट है, ध्यान दीजिएगा, ये स्प्लिट का रिकॉर्ड डेट नहीं है। सो ये आप जस्ट बिफोर एक्स डेट का डेट मैं आपको बता रहा हूँ, eighth August last date to buy share रहेगा फॉर डिविडेंड पर्पस। ऑल्सो ये भी ध्यान दीजिएगा कि ये, ये दिन जो है एथ अगस्त छुट्टी नहीं होना चाहिए, अगर छुट्टी रहेगा तो उसके पीछे का दिन आप ले लीजिएगा। अब फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, स्प्लिट का रेशियो, कंपनी ने स्प्लिट का भी Announcement किया है। स्प्लिट का रेशियो जो कंपनी ने फिक्स किया है, यहाँ पर जो शेयर जो है आप होल्ड कर रहे हैं वो सब डिवाइड स्प्लिट हो जाएगा, देख सकते हैं, जिसका फेस वैल्यू फ्रेंड अभी इसका फेस वैल्यू जो आप शेयर होल्ड कर रहे हैं उसका फेस वैल्यू फाइव, वो टूट करके हो जाएगा टू, टूट करके हो जाएगा टू, यानी फेस वैल्यू फाइव से चेंज हो जाएगा टू में इस जगह पर। And record date for sub division split जो रहता है of existing shares will be decided after approval of the equity share holders. तो अभी यहाँ पर अप्रूवल की जाएगी, उसके बाद कंपनी आपको अनाउंस करेगी रिकॉर्ड डेट इसके बारे में। तो ध्यान दीजिएगा, अभी जो शेयर आप होल्ड कर रहे हैं उसका फेस वैल्यू फाइव, वो टूट करके सब डिवाइड स्प्लिट होकर के हो जाएगा टू शेयर्स में। अब यहाँ पर फ्रेंड देखिए कैसा होगा वो मैं आपको ब्रीफली बताता हूँ, डीपली अगर जानना तो मेरे पुराने वीडियो को वॉच, वॉच कीजिए आप। तो देखिए फेस वैल्यू फाइव से हो रहा है टू, जैसे कंपनी ने बताया है। यहाँ पर अगर आप एक शेयर होल्ड कर रहे हैं तो हो जाएगा ढाई शेयर, टू पॉइंट फाइव शेयर्स हो जाएगा। तो फ्रेंड टू पॉइंट फाइव शेयर्स तो आप रख नहीं सकते बिकॉज फ्रैक्शनल शेयर्स इंडिया में नहीं होता है। तो ये डेसिमल वाला पार्ट जो है वो आपका क्या करिए कंपनी, उसके बारे में कंपनी ने अपडेट दिया है। तो देखिए होगा क्या, कि आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपके पास एक शेयर है तो आपको नया क्वांटिटी आपका हो जाएगा ढाई, लेकिन क्वांटिटी फ्रैक्शन शेयर्स तो होगा नहीं, तो आपका एडजस्टेड क्वांटिटी कितना रहेगा, दो शेयर्स रहेंगे, तो फ्रैक्शन के रूप में रह जाएगा पाँच शेयर। एक शेयर है तो हो जाएगा दो शेयर, दो शेयर है तो हो जाएगा पाँच शेयर। तो यहाँ पर कोई फ्रैक्शन नहीं रहेगा। तो आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा इस चीज को, दो चार छह आठ दस, दो के मल्टीपल में अगर आप शेयर रखते हैं तो कोई भी फ्रैक्शंस नहीं रहेगा, ध्यान दीजिएगा इस चीज को। तो फ्रैक्शन से बचना है तो आप दो के मल्टीपल में आप शेयर को रखिए। ये चीज को अगर जानना है तो फ्रेंड आप इस चीज, इस वीडियो को जरूर वॉच कीजिए, मैंने डीपली वहां पर अच्छे तरीके से समझाया है। अभी हम लोग को बहुत बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजों को कवर करना है, इसलिए मैं थोड़ा फास्ट इसको कवर कर रहा हूँ। अबे बहुत लोग क्वेश्चन होता है कि मेरे अकाउंट में कितना शेयर होगा, तो फ्रेंड आपके अकाउंट में जितना भी शेयर है आप उसको 2.5 से मल्टीप्लाई करके अपना quantity of shares after split क्या होगा शेयर्स आप इसको पता कर सकते हैं। तो ढाई से मल्टीप्लाई कीजिए, अपना क्वांटिटी ऑफ शेयर्स यहाँ निकाल सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड यहाँ पर कंपनी स्प्लिट क्यों ला रही है, इस, इसके पीछे रीजन उन्होंने दिया है to enhance liquidity of the company equity shares, पहला देख सकते हैं। दूसरा है to encourage participation of small investor, तो जो छोटे, छोटे निवेशक है उनका पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए, and to and by making equity shares of the companies more attractive to invest. So जो ये शेयर का भाव चूंकि कम हो जाएगा तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स इसमें अट्रैक्ट होंगे, बहुत लोग इसमें निवेश करना चाहेंगे। क्योंकि अभी शेयर का प्राइस काफी भाग चुका है, थोड़ा महंगा हो चुका है, तो सब लोग इसमें अभी इन्वेस्ट करने से डर रहे हैं। तो जब सस्ता हो जाएगा, साढ़े छह सौ, छह सौ करोड़ में हो जाएगा, जो मैंने आपको कैलकुलेशन बताया है, तब फिर लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो ये कैलकुलेशन पार्ट जो है फ्रेंड, मैंने फ्रेंड इसका price six thirty, six fifty crore में कैसे हो जाएगा मैंने आपको बताया था। इस वीडियो का वॉच कीजिए, मैंने वहां पर अच्छे तरीके से डीपली समझाया। फिर भी अगर आपने दो शेयर खरीदा रिकॉर्ड डेट से एक्स, एक्स डेट वाले दिन का प्राइस मान लेता हूँ कि सोलह सौ का प्राइस में ट्रेड कर रही है एक्स डेट से, एक रिकॉर्ड डेट से एक दिन पहले का, तो आपको इस शेयर को खरीदने में कितना पैसा लगा, थर्टी टू हंड्रेड लगा, बत्तीस सौ रुपये। कंपनी का कहना है कि दो शेयर हो जाएगा पांच शेयर, पांच शेयर हो गया। अभी क्या करना है आपको, जो आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू है उसका फाइव से डिवाइड कीजिए तो आपका रिकॉर्ड डेट वाले दिन प्राइस का दिखेगा 640 का। तो फ्रेंड स्प्लिट होने के बाद क्या क्या हो रहा है, स्प्लिट होने के बाद देख सकते हैं क्वांटिटी ऑफ शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में बढ़ रहा है, भाव इसका घट जा रहा है एंड इन्वेस्टमेंट का वैल्यू आपका सेम रहेगा। पूरा कैलकुलेशन अच्छे तरीके से अगर जानना तो आप इस वीडियो को जरूर वॉच कीजिए। अब फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, हम लोग चेक करते हैं इंपॉर्टेंट अपडेट जो कंपनी की तरफ से और आ रहा है। देखिए कंपनी का यहाँ पर पोस्टल बैलेट अभी यहाँ पर नोटिस आया है, पोस्टल बैलेट नोटिस है यहाँ पर, एंड पोस्टल बैलेट का नोटिस जो रहता है यहाँ पर देखिए क्या क्या डिस्कस होगा। सबसे पहले रेजोल्यूशन को चेक कर लेते हैं। तो सबसे यहाँ से देख सकते हैं दो आइटम है, एक है ऑर्डिनरी रेसोल्यूशन है, देख सकते हैं to approve sub division split को लेकर के यहाँ पर बताया जा रहा है। दूसरा है ऑर्डिनरी रेसोल्यूशन है to approve alteration of capital clause of the memorandum of association of the company. दो यहाँ पर डिस्कशन हो गए। ये पोस्टल बैलेट का भी एक कट ऑफ डेट था जो कि फिक्स किया गया था 26 जुलाई 2024 फिक्स किया गया था। यहाँ पर देखिए रिमोट ई वोटिंग पीरियड चल रहा है, यहाँ पर स्टार्ट हुआ है फर्स्ट अगस्त 2024 को नाइन ए एम से स्टार्ट हुआ है एंड खत्म हो जाएगा थर्टी तीस अगस्त 2024 को पांच बजे खत्म हो जाएगा। एंड इस पोस्टल बैलेट का जो अपडेट जो रहता है यहाँ पर देखिए अनाउंस किया जाएगा फाइव पी एम को सितंबर सेकंड। तो सितंबर सेकंड, दो सितंबर 2024 बहुत इंपॉर्टेंट दिन रहेगा, बिकॉज इस दिन जो रहता है ये स्प्लिट को लेकर के अप्रूवल का अपडेट आएगा, प्लस यहाँ पर रिकॉर्ड डेट का भी Announcement आ सकता है। तो फ्रेंड ये डेट ध्यान दीजिएगा, सितंबर सेकंड 2024। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या हो रहा है। स्प्लिट से पहले जो रहता है इनके पास देख सकते हैं क्वांटिटी ऑफ शेयर्स कितना है, तो अप्रोक्सीमेटली 200 करोड़ के अराउंड में, एंड पोस्ट स्प्लिट होने के बाद देख सकते हैं ये चेंज हो जाएगा 500 करोड़ यहाँ पर चेंज हो जाएगा। रिमेनिंग चीज आप यहाँ पर इसको रीड आउट कर सकते हैं, पोस्टल बैलेट में अपडेट बताया जा रहा है। उसके अलावा देखिए यहाँ पर अपडेट है कि जो भी शेयर होल्डर्स अगर डीमैट फॉर्म में नहीं होल्ड कर रहे हैं, यानी कि फिजिकल फॉर्म में होल्ड कर रहे हैं शेयर, उनका क्या होगा। तो देखिए बताया जा रहा है कि जो भी हार्ड कॉपी में शेयर को होल्ड कर रहे हैं, तो for the equity share holders holding the share in physical form, the existing share certificate in relation to the such equity share shall be deemed to have been automatically cancel, तो कैंसिल कर दिया जाएगा, and shall be of no effect on the board without requiring the members to surrender existing share certificate, shall issue sign and dispatch new share certificate. से आप इसको रीड आउट कर सकते हैं। ये तो हो गया जो फिजिकल फॉर्म में होल्ड कर रहे हैं। जो भी डीमैट फॉर्म में, अभी जैसे सबको हम लोगों के पास डीमैट फॉर्म है तो नॉर्मल प्रोसेस में चलेगा, जो भी आप जिस प्रोपोर्शन में आप शेयर को होल्ड करते हैं उस प्रोपोर्शन में कंपनी शेयर इशू कर देगी। लेकिन फ्रेंड अभी इंपॉर्टेंट चाहिए फ्रैक्शनल शेयर्स को लेकर के, तो जो भी फ्रैक्शन में शेयर को होल्ड कर रहे हैं, इसलिए मैं हमेशा कर रहा हूं कि आप उसको टू, टू के मल्टीपल में ही शेयर को होल्ड करने का कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर फ्रैक्शनल शेयर्स को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है, देख सकते हैं। यहाँ बताया जा रहा है कि फ्रैक्शनल शेयर्स अगर आप होल्ड करते हैं इन एनी केस तो क्या किया जाएगा, सबको सब, सबको जो रहता है एक ट्रस्ट में भेज दिया जाएगा। देख सकते हैं ट्रस्ट में भेज दिया जाएगा। और जो रहता है फ्रेंड वो जो रहता है as soon as possible sell such whole equities, सभी शेयर्स को सेल कर दिया जाएगा at a prevailing market price, वो आपको मार्केट रेट में भेज दिया जाएगा। Net sale proceed of such equity shares after adjusting the cost and expense in respect thereof to be distributed among such member, और उसके बाद जो उसका पैसा जो आएगा उसको सबको डिस्ट्रीब्यूट कर जाएगा, जो भी एक्सपेंस कॉस्टिंग जो रहेगा उसको माइनस करने के बाद। Who are entitled to fraction in the proportion of the respective fraction entitlement, तो जो भी जिनका फ्रैक्शन से इसका पैसा रहेगा उसको कंपनी आपको भेज देगी, आपको क्रेडिट कर देगी आपके अकाउंट में। तो फ्रेंड ये अपडेट आ रहा है, इसलिए मैं बार बार आपको रिपीट कर रहा हूँ कि फ्रैक्शन का प्रॉब्लम में मत रहिएगा। फ्रैक्शन में होता क्या है कि फिर कंपनी कब बेचेगी, कब आपके डीमैट अकाउंट में पैसा आएगा, वो सभी चीजों में फिर फंसने की जरूरत नहीं है। आप इसको कोशिश कीजिए कि इसको फ्रैक्शनल का प्रॉब्लम में ना रहें आप, यही मेरी से आपसे एक रिक्वेस्ट है। इसके अलावा अगर चेक कीजिएगा ब्रोकरेज रिपोर्ट तो देख सकते हैं एलआरआई सिक्योरिटीज रहता है, उन्होंने एक्यूमुलेट का यहाँ पर देख सकते हैं रीट्रेट किया है with higher target price of 1780 from nine fifty nine, पंद्रह सौ नब्बे से टारगेट बढ़ा करके 1780 कर दिया है। Nuvama cut its EPS target by five to six percent, उन्होंने कट किया ईपीएस को, अर्निंग पर शेयर को, एंड फिर भी उन्होंने सजेस्ट किया है, बाय रेटिंग दिया है, रिवाइज टारगेट किया है 1854 का फ्रॉम 1865। यहाँ पर उन्होंने टारगेट प्राइस को कट किया अठारह सौ पैंसठ से घटा करके अठारह सौ चौवन किया। मोतीलाल ओसवाल की तरफ से देखिए उन्होंने उनका है बाय रेटिंग 1850 का टारगेट उन्होंने सेट किया है। उसके अलावा फ्रेंड लास्ट है आपका एमके ग्लोबल की तरफ से, और देखिए उनका कहना है मेंटेन ऐड, उन्होंने ऐड करने का दिया है, रिवाइज किया टारगेट विद 1650, 1650 का टारगेट है फ्रेंड, एंड ये टारगेट पुराना टारगेट है बिकॉज जब ये इसका प्राइस 1300 1400 के अराउंड में चल रहा था उस समय इसका टारगेट 1650 का था। तो फ्रेंड अभी भी जो रहता है उसी प्राइस के अराउंड में ये ट्रेड कर रही है। तो ये एमके ग्लोबल की तरफ से अपडेट आ रहा है। तो फ्रेंड ये था complete update regarding VBL। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।